परम प्यार से बोलिए Dhan Nirankar ji, बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सबिंदर हरदेव जी महाराज जी की जय। आओ संत महात्माओं, दास आशा करता है कि आप स्वस्थ होंगे, सतगुरु की कृपा बरस रही होगी संत महात्माओं। तो आओ संत महात्माओं, होता क्या है, आज दास को एक कहानी याद आ रही है संत महात्माओं। एक बहन जी जो बीमार हो गई और जब बहन जी बीमार हो गई तो डॉक्टर के पास गई संत महात्माओं। डॉक्टर ने उनका परीक्षण किया और परीक्षण करने के बाद उन्हें पुड़ियाँ बांध करके दे दी संत महात्माओं कि ये पुड़ियाँ हैं, ये आप टाइम से खा लेना, एक फला टाइम, एक फला टाइम, एक फला टाइम, तीन समय जब बता दिया, तीन टाइम खा लेना संत महात्माओं। अब वो जो बहन जी थी, होता क्या है संत महात्माओं, वो आन करके और उस दवाई को उन्होंने एक ही बार में यूज कर लिया संत महात्माओं। जब यूज कर लिया तो होता क्या है, उनके बदन में जो है खुजाहट पैदा हो गया, रिएक्शन दवाई कर गई, बॉडी में खुजाहट मचना शुरू कर दिया। अब प्यारी सास संगा जी वो डॉक्टर के साहब के पास आती हैं कि मैंने तो दवाई खाई डॉक्टर साहब, तो और ज़्यादा मैं तो परेशान हो गई, मैं तो आपकी दवाई ने बहुत नुकसान कर दिया, बहुत खुजाहट है, बहुत परेशान हूँ। डॉक्टर ने कहा दवाई तो ऐसी नहीं थी जिसमें कोई रिएक्शन होता, लेकिन चलिए कोई बात ना। उन्होंने रिएक्शन तोड़ने की दवाई दी और कहा इस तरीके से खाना। लेकिन उनके मन में एक बात आई कि एक बात बताओ, आपने दवाई खाई किस चीज़ से थी और कैसे खाई थी? उन्होंने कहा महात्मा जी, आ, डॉक्टर साहब, मैंने दवाई को ना, आपने कह लिया था दवाई को खा लेना, तो मैंने तीनों जो पुड़ियाँ थी ना वो एक साथ खा ली थी। आओ संत महात्माओं, होता क्या है, अब जैसे उस बहन जी ने वो गलती करी, डॉक्टर साहब ने हाथ मार लिया, कहीं ऐसी गलती तो हम नहीं करते संत महात्माओं। आओ संत महात्माओं, यानी करते क्या हैं, सेवा सत्संग सिमरन, ये हमारे जीवन में रेगुलर चलने चाहिए संत महात्माओं। लेकिन हम करते क्या हैं, एक दिन में तो हम हफ्ते में ऐसा करते हैं कि सेवा भी कर लेते हैं, सत्संग भी कर लेते हैं, सिमरन भी कर लेते हैं संत महात्माओं। और उस दिन तो जिस दिन सत्संग होता है तो ऐसा मान लीजिए ज़्यादा सत्तर समय हमारा सेवा सत्संग सिमरन में गुजर जाता है और हम ये समझते हैं कि अब हमारी खुराक पूरी हो गई, अब हम स्वस्थ व चंगे हो गए, अब सेवा सत्संग सिमरन की कोई आवश्यकता नहीं है संत महात्माओं। तो आओ संत महात्माओं, ये गलती ना करें, इसे हम टाइम से लेंगे, टाइम से करते रहेंगे, समय से। यानी अब जब वर्तमान समय है तो वर्तमान समय में सेवा सत्संग सिमरन संत महात्माओं समय निकालें। दतान ने हमें चौबीस घंटे दिए, तो चौबीस घंटे में क्या हम पाँच घंटे, दो घंटे, तीन घंटे नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हैं यदि हम चाहें तो संत महात्माओं, यदि हम चाहें तो निकाल सकते हैं और यदि हम ना चाहें तो नहीं निकाल सकते। क्योंकि निरंकार ने तो हम पे कृपा की, निरंकार को जहाँ जन्म देना था ये निरंकार के हाथ में था, उसने जन्म दे दिया। मृत्यु कहाँ देनी है ये निरंकार के हाथ में है, किस तरीके से किसके निर्माण निर्माण करना है ये निरंकार के हाथ में है। लेकिन आओ संत महात्माओं, ये सच बोलना है, ये झूठ बोलना है, ये तो हमारे हाथ में है।
आप सच बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, आप सत्संग करते हैं या फिर इधर ही इधर टाइम बर्बाद कर देते हैं, ये तो हमारे अपने हाथ में है। आओ संत महात्माओं, सतगुरु ने हमें विवेक दे दिया। अगर विवेक ना दिया होता तो इसमें हमारा दोष ना होता, लेकिन यदि विवेक है तो संत महात्माओं इसमें हमारा दोष है। यदि हम सेवा सत्संग सुमरण नहीं करेंगे तो इसमें सतगुरु का कोई दोष नहीं है, इसमें निरंकार का कोई दोष नहीं है, दोष है तो हमारा है। आओ संत महात्माओं, सन दो हज़ार तेईस बीत चुका है, साल में तीन सौ पैंसठ दिन हुआ करते हैं संत महात्माओं। तो कोशिश करें, हर इंसान को अपनी कमियों का पता होता है। हर रोज़ यदि हम एक गलती छोड़ेंगे तो मल्टीप्लाई करें, तीन सौ पैंसठ गलती हमारे अंदर से नि-, निकल जानी चाहिए। और संत महात्माओं, जब तीन सौ पैंसठ गलती जब निकल जाती हैं तो फिर इंसान क्या होता है, जैसे सोने में से यदि अन्य पदार्थ निकल जाएं तो प्योर सोना हो जाता है संत महात्माओं। तो आओ संत महात्माओं, फिर हमारी रूह रानी जो फिर ये माया का पर्दा हट जाएगा, फिर लोभ लालच का पर्दा हट जाएगा, क्योंकि जब निरंकार से कनेक्शन जुड़ जाता है, जब सेवा करते हैं, सत्संग करते हैं और संत महात्मा सिमरन करते हैं, तो इस निरंकार की याद में जब हम करते हैं तो प्यारी साध संगत जी हमारा ध्यान निरंकार में बन जाता है। तो आओ कृपा करो, दया करो, मेहर करो, हम भी गलतियों के भरे हुए पुतले हैं, हम सब इंसान, हे सच्चे पातशाह हम सब पे कृपा करो, हम आप जी के बताए हुए रास्ते पे चलते चल जाएं और मानवता का पाठ संदेश देते हुए और अपने जीवन में भी अपनाते हुए जीवन में आगे बढ़ते चले जाएं। आओ संत महात्माओं, यदि वचन अच्छे लगें तो अपना सपोर्ट जरूर करना संत महात्माओं, कृपा करना। दास को मोटिवेशन मिलता है आपके कमेंट से, तो प्यार भरे कमेंट जरूर करना। परम प्यार से बोलिए Dhan Nirankar ji.